जयन्ति बानाश्वर मौले लालिता दशास्य चुडामनी चक्रचुम्बिनाः सुरा सुरादीश शिखांत साहिनौ भावा प्षिदा उत्यम्बटा पादपंसवाः महामाया तुम्हें उतार रही है महामाया तुम्हारी माता है माता की लाज रखो अम्रित पुत्रों प्रेंट जस्चु और रहे हैं अम्रित के पुत्रों मृत्यु का भें मिच्च्या है वह सब्सक्तों में रमाज करना पाप है संकोच और भुविदा अभिशाथ है वह सहाथ प्षण अजिपर के इसकार के समाई कोंगे रहा है यह उत्ताल शमुत्र में नहीं है जिसके ज़त मेग नहीं है यह है आर्या वर्ट के सरुनों की खुरंगा साहिए महामाया माता ने आदा सत्य ही पाया है देवी कि आधा और पासके तो समझती कि छुई मुय की खाथ की मुर्शा सकना भी कितनी बड़ी शक्त सक्च रूप है तुम भी उस आधे सत्य से वंचित हो भट पर मैं दूसरी बात ही सोच रही थी महा माया ने खीक ही कहा है कि राजाओं और राजपुत्रों की ओर ताकते रहने से आर्यावर्ट का उद्धार नहीं होगा परन्तों यह भी आधा सच्छे जानते हो मैंने आज तक आर्यावर्ट जैसी विचित्त्र समाध व्यवस्था कहीं नहीं देखी भारत वर्ष में जो उचे हैं वैं बहुत ही उचे हैं और जो नीचे हैं उनकी नीचाई का कोई आरपार नहीं क्यों भट? क्या ऐसा नहीं हो सकता कि उची भार्पीय साधना उन तक पहुचाई जा सके? और निक्रिष्ट समाजिक जतेलता यहां से हटाई जा सके? जब तक यह दोनों बाते साथ साथ नहीं हो जाती तक तक शाषत शांती असंभव है महा माया आधा ही देख रही है बट यह जिस तुम इस कोई इसकते का प्रचार और प्रचार करो तो कैसा हो तुम जो आज़िश्ट होगी वो मेरे सिर्मासे होगा देवी जो बैजिक पाउदानिक परपड़ा रही है उस द्राश्ती परपड़ा के साथ उनों ने लोग परपड़ा का विश्टंगी दिया उसका तुमार बढ़ दिया और इसमिव के चिंटम में लोग जीवन का यसार्थ है मानु का अबाद है मुनिष्टिया के पक्स में ख़ड़ दिखाई करते हैं सुप्रपति साहिटिकार आचारे हजारी प्रसाद गुवेदी का जंग उत्तरदेश की बल्या के आढ़ा दूबे का छपरा ओजवल्या की इसी पावन भुनी में 19 अगस 1907 में हुआ था दिखिया हजारी प्रसाद गुवेदी के बारे में बोल गई हो न जी अब पर ये उनका मूल नाम नहीं है जन के समय उनका नाम रखा गया था जैजिनाथ गुवेदी जैजिनाथ गुवेदी लेकिन हम तो उन्हें हजारी परतर प्रेदी के नाम के ही जानते हैं इसकी भी रख बड़ी रोचत कता है सुनोगी? अबश्यर मेरी भाशा में यूनके शब्दों है जैसा आप ठीक संगे? तो ठीक है, चलो मैं तुम्हे सुनाता हूं जिर दिन मेरा जन्म हुआ उसे दिन किसी मुकदमे में विजय में घरवालों को बारस और रुपे मिले उसकी खुशी में मेरा मूल नाम भुलवा दिया गया और मगरसे के रजिस्टर से लेकर विशाल भारत के पन्नू तक में दो सो रुपे को कम करके एक हजार रुपे की इस्मर्ची को ढोने वाला हत भाग्य नाम इतना प्रशिद्ध हुआ, इतना प्रशिद्ध हुआ कि लक्ष्मी देवी ने क्रोजवा शाब दे दिया हजारी तो अक से आगे तुम इस जन्द में नहीं बोष सकते बुजूर्गों ने चुने नाम दिया था वो जबर्श घटना के चारण व्रिस्मिती के अतार सागर में डूब गया कहीं से घर वालों को हजार रुपे की आमदनी हो गई और जन्द साधारण ने इस अप्रम पार धंगराशी के अईतिहासिक महत्य को इस्थाई बनाए रखने के लिए हजारी नाम दे दिया हादम दूड़ा नहीं है थोड़ा किस्तग भी है डेमोकरिसिस के इस खत्रे के युग में भी जन्द साधारण के दिये नाम को वे जन्दा का प्रशाज समझ कर अब भी धोए चला जा रहा है तो ऐसा है हजारी प्रशाज देखो बिटिया एब असरिकापूर का मिडिल स्कूल यहीं से दुवेजी जी के पढ़ाई शुरू ही और हाँ यहीं से दुवेजी ने मिडिल क्लास के इमतहान पॉस्ट दुवेजन में पास किया था आँ अब आगे चलें यह पाराशर मुनी का ब्रह्मचरी आश्रम है संवीज सो बीस में मिडिल पास करने के बाद दुवेजी जी यही संस्कित पर में आए और तीन साल तक यानि 1923 पर कही संस्कित बहना पड़ी और फिर 1923 में आगे पढ़ने के विए काशिच चलें जी संस्कित पढ़ने काशिव रही दिये थे बात यही कि मैं संस्कित कालेज में पढ़ता था इतना अब ध्यान रखें कि हिंदु शिवद्याले का संस्कूद कालेज नहीं होता तो मैं शायद कुछ भी नहीं पढ़ सकता था मैंने ज़रु जिल से सीख कर थोड़ी अंग्रेजी पढ़ी और एड्मिशन के परिक्षा में बैचा तो तुम स्रेणी में पास हो गया हिंदु शिवद्याले के सिंट्रल हिंदु कालेज में बड़े उसाते इंटर्मीडियेट पढ़ने गया इंटर्मीडियेट के साथ ही संस्कूद कालेज से शास्त्री और आचारी किया आचारी करते ही आट नूमबर 1930 को शांतिने के तन में हिंदी अध्यापग के रूप में मैंने कार आरंब किया मरे जीवन की सबसे बड़ी घटना शांतिने के तन में गुर्दियू का तरशन पाना था मुझे भायर वरसंतब उनके निगत संपर्क पे रहने का आउसर मिला था उनका जीवन बहुत ही संयमित और प्रेरेना दायग था यही में आचाय ख्षिति मुहंसेन नंदलाल वसुग स्रीय फैंडरूज की पर्ष में आया शांतनी केतन में ग्रेडी जी 1930 में 1950 तक 20 वर्षों तक रहे यही रहते वे उन्होंने अधिनाव भारती गंथ माला का संपादन 1944-1946 तक विश्व भारती पत्रिका का संपादन 1941-1947 तक किया 1946 में वे अखिल भारती हिंदी साहित समेलन के कराजी अधरेशन के साहित परिशत के अध्यक्ष रहे 1948 में वे अखिल भारती ओरिंटल कॉंफरेंस के दर्भंगा अधरेशन के हिंदी विभाग के सभापती रहे 1945-1950 तक विविश्व भारती के हिंदी भवन के संचालक रहे 1949 में लखनो विशुद्याले ने उनके समानात उनी डॉक्टर ओफ लिट्रेचर के उपादी से समानत किया शांत निकेतन काल में ही गिलेडी जी ने अने गंठों की रचना की 1930 के आज़ पास उनका सूर्थ साहित पकाशत हुआ 1940 में हिंदी साहित की भूमे का 1941 में उनकी प्रसथ आलोचना कबीर का प्रकाशन हुआ 1946 में उनकी प्रसथ उपन्यास बारभट्य की आत्मकथा का प्रकाशन हुआ अपने मानवतावादी विचारों की इच्छाया में ही उन्होंने भार्तिय साहित के संस्कृति सब्धता का और धार्मका भी गंभीर अध्यान किया था और उसके जो मुल्य थे उन मुल्यों को उन्हें आत्मसाथ किया था इनी विचारों और मुल्यों के परिप्रेख्य में हिंदी साहित्य के ख्ष्ट में सनिक्षा के ख्ष्ट में बे अवतीन हुए थे और जो उनके पहले की पूरी परंपरा की उस परंपरा को आपने साथ करते हुए भविष्य के लिए कैसी विचार दिश्टी होनी चाहिए भविष्य के लिए किस प्रकार की का स्विजन होना चाहिए इसको ध्यान में रखते हुए उन्हें में शाहिट के खेट में एक बिपल रचिना बंडाल प्रसित दिया 1950 में उन्हें पुनह काशे हिंदु विश्विद्याले की हिंदी विभाग के आचार इवमध्यक्ष का आमंतर प्राप्त हुआ दोहर सूर भी आमंतर मिला था पर मैं ना गया पर इस बार बड़ा धर्म संकट था शंतिनिकेतन का कहना था कि आपके जाने से संस्था का नक्सान होता पर घरवाले काशी बुला रहे थे अब अंतरियामी जो कहे इस सुठी पर अंतरियामी जो ना राम ना गंगा मैंने बहुत भी नए की कि बाबा कुछ तो बताओ यह काशी जना है काशी जो मेरा स्पन है जिसके एक एक कणमी आकरशन है एक एक तरशन में उमाद है गंगा की ननोहर और्वी में जहां तुबाई हुए जो सुराथ और अन्नपुर्णा की अहैतित क्रिकों का पुदार है तो इस काशी में जाए पर अंतरियामी चुप धना अग्मी जो सोया तो करवच तक नहीं पर ला लो केरे कथा जिश्ने काने घिरिश्ने आर हाजार ताने जैनोर तो रिदोय जाने रिदोय तो अपने राजा अब अंतरियामी भी जागे फिर गुर्गों बोले मत जाओ सब कुछ तैं हो गया जो बात स्वार्थ की द्रिश्टी से इतनी उन्जी में लग रही थी वो कर्टबी की द्रिश्टी से एकदम साफ हो गई इसे चोचना क्या है बहला मेरे लिए दोन सवस्थाइं ही आरागी है दोन का लक्षी इख है फिर मेरे अंदर कर्टबी का तो अंदर क्यों पक्ष तो चैनो काशी हजारी प्रसार दुदी का बाणना था कि मनुष्य ही साहित्य का लक्ष्य है और लक्ष की पूर्ति के लिए ही हम देखते हैं कि उन्होंने जो भी ग्रंथों की रशना की चाहे वो अनामदास का पोथा हो या कबीरदास हो या बारभट की आत्म कथा हो सब जगह उनका यह लक्ष जो है वो पूरा होता हुआ दिखाई देता है 1950 में दिवेदी की काशी आ गये हैं और इसी वर्ष उनकी पुस्तक साहित्य का साथी का प्रकाशन हुआ और लख्णोव विशु द्याले में साहित्य का मर्म इस विशे पर उनकी तीन व्याख्यान हुए 1952 में बिहार राष्ट भाशा परिशद पत्ना में उन्होंने हिंदी साहित्य के आदिकाल पर पाच व्याख्यान दिये जिनका संग्रह बाद में हिंदी साहित्य के आदिकाल के नाम से किया जया इसे काशिकाल में हिंदी साहित्य कल्पलता विचार प्रवाह आदिकृतिया प्रकाशित हुए 1952 में उन्होंने काशी नागरी प्रचारणी सभा के हर्थ लेखों की खोज की 1954 में साहित्य अकादमी के प्रकाशित नेशनल बिब्लियोग्राफी का निरीक्षन किया 1950 से तिरपन तक विश्वारती विश्विद्याले की अग्जेक्यूटिव काउंसल के सदस रहे 1952 तिरपन में वे काशी नागरी प्रचारणी सभा के अध्यक्ष रहे व्यक्ति मानों की समस्याओं को हल करना ही आज पर्याप्स नहीं है समाज मानों की समस्याओं ही हमारे विशारकों को अधिक व्याप्स और चिंतित के हुए है इसलिए यदि हम आज की इस दुनिया की प्राथमिक और श्यक्तों की पूर्टी नहीं करते हैं तो बरी-बरी साधनाए ये निर्जर्चत है एक कम निर्जर्चत ये बात बहुत गौर करने की है कि नामवर सिंग, शिव प्रसाद सिंग, केदार नाज सिंग, काशी नाज सिंग और मैनेजर पांडे जैसे ये शस्पी शिश्य हजारी प्रसाद गुवेदी की वजह से हिंदी साहिति संसार को उपलब्ध हुए और इन शिश्यों ने किसकदर अपनी आधुनिक्ता और प्रगती शीलता में अपने गुरु को इंदोर्स किया है, उन्हें एसर्ट किया है, उन पर इसरार किया है, ये भी बहुत ध्यान देने की बात है 1955 में दिवेदी जी अखिल भारती हिंदी परिशत के अध्यक्ष हुए और इसी वर्ष राजधाशा आयोग के राश्रपति द्वारा मनोमीत सज़स्य हुए 1957 में देवी जी को राश्रपति द्वारा पज़ भूशा उपाधे से समानित किया गया 1907 में दिवेदी जी में काशी छोड़ दी 1907 में 1917 ये पंचाब विश्व द्याले चंदी गड़ में हिंदी विभाग के आचारे एवं अध्यक्ष रहे और इसी काल में उनकी प्रसदी कृतियां कुतज, काले दास की वालती योजिना और शारुचंद्र लेग यसी कृतियां प्रकाशित हुए प्रकाशित हुए वास्तिक पराजे है विभी सारका प्रकेश देखिए उनकी आपन्स हो जाए पुझे वंचमाग की चिंता नी होगी ज़िए वजा में आत्म विश्वास बना रहे अपने अपनी करों में तिहास की रेणा चाकरे प्रहे देवदारू शीशत निवंध में उन्होंने कहा इस देश में लोग पीडियों से सिर्फ जाती देखते आ रहे हैं जब तिको न देखने की आदत है न परक इस संत लोग चिलाते चिलाते ठग गे में मोल करो तरवार को पड़े रहें दुम्यान अगर तरवार बंदी रह गी यान के मोल भाव से बागारगर में इस व्यक्तितु को यहाँ पूछता ही कौन है अक्टूबर 1967 में दुएदी जी काशी हिंदु की शुद्याले के हिंदी विभाग के विभागा ध्यक्ष बनकर लोटे 1978 में वे रेक्टर हुए और इस पत पर वे दो वर्षों तक रहे इसके कुछी महिनों के बाद उत्त प्रिदेश हिंदी ग्रंग अकादमी के अध्यक्ष कापद उन्होंने सम्हाला बाद में हिंदी सर्थान की पुनर्गठन के पश्चाथ उन्होंने इसकी उपाध्यक्ष कापद भी रहन किया इस बीच उनकी दो पन्यास तकाशत हुए 1973 में पुनर्णवा और 1973 में अनामदास का पूथा ते रागन अधी दैवत अधात प्रम्हांग की द्रिष्टी से बायु ही संबर्ग है अब अर्धात में अर्धात पिंड की द्रिष्टी से सुरू पिंड अर्धात शरीर की द्रिष्टी से प्राण की संबर्ग है राजन अधात प्रम्हांग की चार देवता अगने सुर्य चंद जलर तथा वायु मिलकर के पांच होते हैं इसी प्रकार पिंड की इंड्रियां वायु चक्षू श्रोत नन तथा प्राण मिलकर भी पांच होते हैं यह सब दस हैं और यह दसों मानो करता हैं इजी में संपूर्द विश्व का प्रपंच श्रील रहा है। जो इसे जानता है वो दश्ता रूप में विजरा होता है। वो संसार में भोकता होकर जीता है। 1980 के आरंभ में दिवेदी के गंधी रूप से अस्वस्थ हुए। और उन्हें चेकित्सा के लिए बिल्ली के अखिल भारती आरेविज्ञान संस्थान लिजाया गया। जहां। 18 में 1990 को उनके भीतर का देश्ता महाकार में विलिव हो गया। मैं क्या कहूं। कभी कभी आँख में हासु आजाते हैं। बड़े बुजूर जब रहते लिए तब तकलीफ होती है। क्यों क्या हाल होता है। लेकिन मैं बहुत तकलीफ नहीं। जब उनका दीन आता है तो मैं कर्ष्ट में पढ़ जाती हूं। क्या कहूं अपनी। किस तरे से अपने कर्ष्ट आपको कहूं। मैं बता नहीं सकती। मैं साहित्य को मनुस्ति की दृष्ट से पक्षिपाती हूं। जो वाग्जाल मनुस्ति को दुरगती, हींदा और परमुखा पेक्षिता से बचा न सके। जो उसकी आत्मी को तेजो दीप्ष न बना सके। जो उसके हरदल को परदुख कातर और संबेदन शीन बना सके। उसे साहित्य कहाने मुझे संकोच होता है। जी हूं। मैं सी ही वास्तित लगशे। जी हूं सकति बसुब। जी हूं जी हूं झाल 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 झाल